Hello friends, welcome to our channel Jayshree telecom. कैसे हैं दोस्तों? फ्रेंड्स, आज हम आपके लिए लाए हैं telephone module बॉक्स का डिटेल। telephone module बॉक्स में कनेक्शन कैसे करते हैं। तो दोस्तों, ये तो एक्चुअली बेसिक telephone बॉक्स है जो हम, हमारे ऑफिस और घर में यूज़ होता है। तो इसकी बेसिक जानकारी देने के लिए ये मैंने वीडियो बनाया है, लेकिन आप में से काफ़ी सारे लोगों को लगता होगा कि ये telephone जंक्शन बॉक्स ये सब बेसिक ये जो है मॉडल जंक्शन बॉक्स का, उसमें सिर्फ कनेक्शन करने का वीडियो बनाने का क्या ज़रूरत है, वो तो एकदम सिंपल है, उसमें क्या दिक्कत आ सकती है, इसका कुछ वीडियो बनाने का ज़रूरत नहीं है, ऐसा आप लोग सोचते होंगे जो ये जंक्शन बॉक्स के बारे में जानते होंगे वो लोग। लेकिन फ्रेंड्स, मैं पहले तो बता दूं कि ये जो telephone का जो होता है कनेक्शन बॉक्स, उसमें कई बार क्या होता है कि ये मैं अभी आपको खोल के दिखाता हूँ इसके अंदर क्या होता है। लेकिन पहले आपको बता दूं कि कई बार जो लाइनमैन होते हैं हमारा electrician, वो लोग भी ये telephone जंक्शन बॉक्स में ये जो हमारा होता है module बॉक्स, उसमें कनेक्शन करने में गलती कर देते हैं। तो वो क्या गलती कर देते हैं वो वो मैं अभी आपको वीडियो में दिखाऊंगा कि क्योंकि कई बार क्या होता है दोस्तों कि हमारे जो अपार्टमेंट्स होते हैं राइट, उसमें ये तो अभी हमारा सिंगल module जंक्शन बॉक्स है राइट। तो हमारा telephone का जो sockets होता है वो हमारा कई बार स्विच बोर्ड में दिया होता है, हमारे जो फ्लैट्स होते हैं, हमारे जो बंगलोस होते हैं उसमें राइट। तो माना कि कोई अपार्टमेंट है उसमें 50 या 100 फ्लैट्स है राइट, तो माने कि 100 फ्लैट का वो अपार्टमेंट है, मल्टी स्टोरी बिल्डिंग है राइट। तो उसमें से 100 कनेक्शन दिए होंगे, 100 telephone कनेक्शन, वहाँ पे इंटरकॉम लगता है इंटर कम्युनिकेशन के लिए। तो वो कंडीशन में ऐसे 100 sockets लगते हैं, प्लस उसके जो क्लब हाउस होते हैं, थिएटर्स होते हैं, उनके जो जिम होते हैं, चिल्ड्रन गेम जोन होते हैं, उनका जो रिसेप्शन होते हैं, सिक्योरिटी केबिन होते हैं, वो सब मिला के मानिए कि 100 फ्लैट है, तो उसके अलावा उनके साथ प्लस 10 और 11 इम्यूनिटीज भी होता है, यानी कि 110 कनेक्शन हो गए, ठीक है, 110 कनेक्शन। तो 110 sockets ऐसे लगेंगे telephone के इंटरकॉम के लिए राइट। तो वो कंडीशन में मान लिया कि electrician को मालूम नहीं है कि इसमें कनेक्शन कैसा करना है, तो वो क्या करेंगे, वो तो कनेक्शन करके चला जाएंगे। जब इंटरकॉम फिट करने के लिए इंजीनियर आएगा, वो चालू करने के लिए आएगा, तो वो नीचे इंटरकॉम कनेक्शन में ये जो telephone का जो केबल होता है वो वो वहाँ पे लगाएगा, वो वो वहाँ पे कनेक्ट करेंगे, ठीक है। वो वहाँ पे नीचे सिस्टम में कनेक्ट करेंगे, सर्वर रूम में या जो कुछ भी होता है हमारा electric रूम, वहाँ पे intercom system को वो लोग कनेक्ट करेंगे telecom engineer. लेकिन आपके फ्लैट में ये इंटरकॉम आपका चालू नहीं होगा। क्यों नहीं चालू होगा? क्योंकि ये कनेक्शन में उन्होंने गलती की होती है, ये कनेक्शन लगाने में कई बार मिस्टेक की गई होती है। तो वो मिस्टेक electrician ना करे, wiremen ना करे, उसके लिए ये हमने वीडियो बनाया है। और सेकंड मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग कि आप भी अपने घर पे कई बार telephone socket ये खराब हो गया है तो उसके लिए ये सिंगल sockets चेंज करने के लिए आप electrician को बुलाएंगे तो वो पहले तो आएंगे नहीं, क्योंकि उनके पास इतना सारा वर्क रहता है कि वो तो आपको बोलेंगे चलो आ रहा हूँ, एक दो दिन में आ रहा हूँ, पंद्रह दिन में आ रहा हूँ, वो बोलेंगे, लेकिन वो एक sockets चेंज करने के लिए वो जल्दी से आएंगे नहीं, ठीक है। तो तब तक क्या होगा कि आपका telephone लाइन जो है वो बंद होगा, बंद रहेगा, राइट। तो ऐसा ना हो तो ऐसा आप telephone जंक्शन बॉक्स या ऐसा sockets आप electric की कोई भी दुकान से लाकर अपने हाथ से इसे घर बैठे ही चेंज कर सके, ये आपको सिखाने के लिए, समझाने के लिए ये वीडियो मैंने बनाया है। तो आइए दोस्तों देखते हैं इसके अंदर क्या होता है। पहले तो ये इसको बता दीजिए पीवीसी का बना हुआ था junction box, telephone module box, ठीक है। ये एक इसके यहाँ पे एक telephone का सिंबल दिया गया है और यहाँ पे telephone का फीमेल sockets, देखिए ये यहाँ पे शटर है। देखिए दोस्तों ये स्पेसिफिक कंपनी का, लेकिन ऐसी कई सारी कंपनी बनाती है telephone जंक्शन बॉक्स, ठीक है। तो ये यहाँ पे एक शटर होता है, ये शटर को आपको ऐसे अप करके आपको यहाँ पे telephone socket आपका लगाना होता है। देखिए यहाँ पे एक फीमेल sockets दिया हुआ है, R J eleven telephone socket है। हमारा जो नॉर्मल telephone लाइन कोड होता है वो इसमें लगता है। तो आइए देखिए इसके अंदर क्या हमें connection करना है, कैसे करना है। इसको मैंने अभी खोल के ही रखा है तो मैं अभी आपको बताता हूँ, राइट। इसको ये दो पार्ट में, इसको पहले तो यहाँ पे स्क्रू जो होते हैं, पहले आपको दिखा दूँ कि ये यहाँ पे ऐसे आप प्रेस करेंगे ना, ये यहाँ पे लॉक होता है विंडो, ठीक है। इसको आप खोलेंगे तो ये यहाँ पे खुल जाएगा। देखिए इस साइड का खोला, ये मैंने इस साइड का भी खोला, ठीक है। तो ये जस्ट ऊपर एक कवर रहता है क्योंकि स्क्रू में वो डस्ट ना जाए इसलिए। तो यहाँ पे दो स्क्रू रहते हैं, वो स्क्रू आपको पहले खोलने पड़ेंगे। यहाँ तो मैंने ऑलरेडी स्क्रू ओपन करके रखे हुए हैं आपको दिखाने के लिए। तो वो पहले तो आप स्क्रू ओपन कर लीजिए नॉर्मल स्क्रू ड्राइवर से। स्क्रू ओपन करने के बाद स्क्रू निकाल के साइड में रख दीजिए और मैंने इसको देखिए अलग कर लिया। ये इसके स्क्रू मैंने अंदर रख छोड़े हैं क्योंकि ये नया मैं लाया हूँ आपको दिखाने के लिए, नया ब्रांड न्यू है telephone module बॉक्स। तो इसके साथ ऐसे दो स्क्रू भी आते हैं, तो स्क्रू को हम साइड में रख देते हैं, राइट। तो ये जो पार्ट होता है, ये पार्ट आपका यहाँ पे दो स्क्रू लगता है और ये आपके वॉल पे डायरेक्ट ऐसे ड्रिल होके या स्क्रू लगा के ऐसे आप इसको लगा सकते हैं, राइट। आपका कोई भी दीवार है, वुडन का है या तो आपका कोई ऑफिस का है, ठीक है, वहाँ पे आप इसको लगा सकते हैं। टेबल में भी इसको लगा सकते हैं। दो स्क्रू सिर्फ लगाना होता है, दो स्क्रू लगाना होता है। और जो telephone केबल होता है वो यहाँ से आपको हल्के से कट लगा लेना है कटर से, तो आपका telephone केबल यहाँ से अंदर चला जाएगा। देखिए यहाँ पे एक दोस्तों आर पार एक होल दिया हुआ है, ये होल में से आपका telephone केबल अंदर आ जाएगा, ठीक है, ये बॉक्स के अंदर। तो ये तो हो गया बैक पार्ट, इसको हम साइड में रख देते हैं। अब आते हैं मेन पार्ट के ऊपर। अभी इसका आपको दिखाते हैं क्या डिटेल होता है। <clears throat> देखिए दोस्तों, अब कंफ्यूजन जो होता है वो यहाँ पे होता है मेनली, क्योंकि telephone जो वायर होता है उसमें हम दो ही connection आते हैं, ठीक है, दो छेड़ा ही आता है उसका, ठीक है, दो वायर ही हमको देने होते हैं, राइट। तो यहाँ पे तो चार connection दिए है, देखिए एक दो तीन और चार स्क्रू दिए हुए, राइट। तो यहाँ पे जो wiremen है वो कंफ्यूजन खड़ा करते हैं, वहां पे वो गलती करते हैं कई बार। तो अभी अभी मैं आपको दिखाता हूँ कि क्या गलती होता है उनसे।
अभी आप ध्यान से देखिए, मैंने यह फ्लैश लाइट चालू किया है, उसमें आप जरा फोकस कीजिए। हाँ देखिए आपको यहाँ दिख रहा होगा, जस्ट ए मिनट फोकस करता हूँ। देखिए अभी आप ध्यान से देखिए, यहाँ पे लिखा है एल वन, ठीक है, यहाँ पे लिखा है एल टू, यहाँ पे लिखा है एल टू, यहाँ पे लिखा है एल वन, राइट। तो अब ये चार connection है, चार स्क्रू है, उसमें से हमें connection किसमें देना होगा, ठीक है। पहले मैं आपको बता दूं कि इसमें आपको connection देना है एल वन एल वन में। देखिए यहाँ पे क्रॉस में है ये वाला स्क्रू और एक ये वाला, ठीक है। तो ये लिखा हुआ यहाँ पे एल वन और यहाँ पे भी लिखा हुआ है एल वन। तो हमेशा याद रहे दोस्तों कि जो हमें connection देना है वो एल वन एल वन में देना है, ठीक है। तो wiremen क्या मिस्टेक करते हैं या कोई भी कई किसी बार कोई आदमी को मालूम नहीं हो तो क्या कॉमन गलती होती है, मैं आपको दिखाता हूँ कि वो एल टू एल टू में दे देते हैं connection, ठीक है। तो एल टू एल टू में देंगे नहीं तो आपका connection तो वो वहां पे करके चले जाएंगे, लेकिन आपका telephone चालू नहीं होगा, ठीक है। ये connection पूरा किया होगा, एकदम परफेक्ट लगाया होगा, स्क्रू ब्रू सब connection भी दिया होगा, फिर भी आपका लैंडलाइन या आपका इंटरकॉम चालू नहीं होगा। तो ये गलती ना करें, कभी भी आप एल टू एल टू में connection ना करें, हमेशा ऑलवेज एल वन एल वन में ही connection करें, राइट। और दूसरी गलती क्या करते हैं, एल टू एल टू में दिया तो ये क्रॉस हो गया। कई बार क्या होते हैं एल वन एल टू में देकर चले जाते हैं, यानी बाजू बाजू में, या तो इस तरफ या तो फिर इस तरफ, ठीक है। तो वो भी गलत है, ऐसी भी गलती नहीं करनी चाहिए कोई भी लाइनमैन को या कोई भी आदमी को। उनको हमेशा एल वन एल वन जहाँ पे लिखा है वहीं पे connection देना है। तो ये हमारा जो module है उसमें एल वन एल वन ऐसे क्रॉस में दिया हुआ, राइट। तो हम क्रॉस में देंगे connection, यहाँ पे एक connection इधर और एक connection इधर, ठीक है। तो हमारा फोन चालू हो जाएगा। तो अगर आप कोई socket दूसरी कंपनी का लाते हैं, कोई भी कंपनी का, तो उसमें मानिए एल वन एल वन बाजू बाजू में लिखा है तो आपको बाजू बाजू में देना है connection. मीन्स आपको हमेशा याद रखना है कि एल वन एल वन में ही connection देना है, ठीक है, तो ही आपका फोन चालू होगा। वरना क्या होगा कि आपका जो कुछ भी फ्लैट होगा, माने बिल्डर है आप, तो आपने हंड्रेड फ्लैट लगा लिए हैं, हंड्रेड फ्लैट में socket लगवा लिए wiremen से। जब telecom engineer आएगा तो ऐसे उन्होंने गलती की होगी कुछ भी telephone connection देने में sockets में, तो आपका एक भी connection चालू नहीं होगा, ठीक है। तो उस पर क्या होगा, फिर आपको या तो वापस electrician को बुलवाना पड़ेगा, सभी का जो आपको बोर्ड लगवाया सभी बोर्ड आपको खुलवाने पड़ेंगे और फिर से connection आपको ठीक करवाना पड़ेंगे, ठीक है। तो वो ऐसी गलती मत कीजिए, ये एकदम टेक्निकल अरेंजमेंट हो जाता है जब भी telecom engineer आता है आपकी साइट पर, तो ऐसी ये छोटी सी मिस्टेक की वजह से पूरा जो आपका काम है वो अटक जाता है। तो ऐसी गलती कभी भी मत कीजिए। तो ये हो गया हमारा इसका नॉलेज बेसिक जो होता है telephone socket के बारे में, telephone module junction box के बारे में। तो ये चीज़ हमेशा ध्यान रखिए।
और फ्रेंड्स, आप भी आपके घर पे या आपके ऑफिस पे या आपके जो अपार्टमेंट है या आपकी इंडस्ट्री है वहाँ पे भी आप काफ़ी सारे टाइप के telephone socket यूज़ करते होंगे या आपका भी कुछ एक्सपीरियंस रहा होगा, तो हमें हमारे कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर से ही बताइए कि आपका क्या एक्सपीरियंस रहा है और आपका कुछ क्वेश्चंस है तो वो भी हमें आप पूछ सकते हैं कमेंट्स में, तो उसका भी हम आपको जवाब ज़रूर से बताएंगे। तो दोस्तों, अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर से कर लीजिए, ताकि हमारे ऐसे टेक्निकल इंफॉर्मेटिव वीडियो हम आपके तक लाते रहे और आपको हमारी अपडेट्स मिलती रहे। And thank you for watching video. Bye bye.